नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ गोंद कतीरे के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ayurveda में ऐसी कई जड़ी बूटियां हैं जो मनुष्य के पूरे स्वास्थ्य को पल भर में सही कर देती है। आज हम आपको गोंद कतीरे के बारे में बात करेंगे, जो पेड़ से निकलने वाला एक पीले रंग का गोंद है। यह छूने में चिपचिपा, बदबूदार और बेस्वाद होता है। इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए इसका सेवन गर्मियों में करना बेहद लाभकारी माना जाता है। गोंद कतीरे का प्रयोग कब्ज को दूर करने, स्तन में वृद्धि, त्वचा रोग, शीघ्र पतन से छुटकारा या फिर प्रसव के बाद लगने वाली कमजोरी आदि के लिए किया जाता है। यही नहीं, अगर किसी को हृदय रोग का खतरा है तो वह भी इसका प्रयोग से दूर हो सकता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि गोंद कतीरे के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा है कमज़ोरी। गोंद कतीरे में ढेर सारा प्रोटीन और फॉलिक एसिड पाया जाता है। इसके सेवन से शरीर को तुरंत ताकत मिलती है। इससे खाने से खून गाढ़ा होता है। 20 ग्राम गोंद कतीरे को एक गिलास पानी या फिर दूध में भिगोकर रखें और फिर सुबह मिश्री मिलाकर शरबत बनाकर पिएं। इसके अलावा बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है मानसिक धर्म यानी कि पीरियड्स। यदि किसी महिला के मानसिक धर्म अनियमित है तो गोंद कतीरा और मिश्री को साथ में पीसकर दो चम्मच दूध में मिलाकर सेवन करें। इसके अलावा गोंद के लड्डू बनाकर भी खाए जा सकते हैं। यही नहीं, बच्चा होने के बाद भी गोंद के लड्डू खाने पर कमजोरी और माहवारी की गड़बड़ी ठीक हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है वजन घटाने में। गोंद कतीरा शरीर के विषैले पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता है और मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। इसमें पाए जाने वाला हाई फाइबर आपको अधिक समय तक भरा रखता है। इसका प्रयोग करने के लिए एक चम्मच गोंद कतीरा रात भर एक गिलास पानी में भिगो दे। इसके बाद एक गिलास दूध में शहद या फिर गुड़ मिलाकर इसका सेवन करें। वजन कम करने के लिए हर रोज़ इस टॉनिक को पिए, इससे आपका वजन बहुत जल्दी कम हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, पुरुषों की काम इच्छाएं बढ़ाने में भी यह बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। गोंद कतीरे के सेवन से पुरुषों में खोई हुई यौन इच्छाएं बढ़ जाती है। इसके अलावा नाइट डिस्चार्ज को रोकने में मदद करता है। इसका सेवन करने के लिए रात के समय 10 ग्राम गोंद कतीरे को एक गिलास पानी में भिगो दें। फिर अगली सुबह इसमें एक चम्मच चीनी मिलाकर इसका सेवन करें। इसका सेवन दिन में तीन बार ठंडे पानी के साथ कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगला फ़ायदा है टॉन्सिल।
यदि आप हर वक्त टॉन्सिल से परेशान रहते हैं तो दो भाग कतीरा और दो भाग नान खवा को बारीक पीस लें। फिर इसमें हरी धनिए की पत्तियों का रस मिलाएँ और रोज़ाना इसे गले पर लेप करें। इससे आपको जल्दी ही आराम मिलेगा। यही नहीं, अगर आपके पास साधन न हो तो लगभग 10 से 20 ग्राम गोंद कतीरा पानी में भिगोकर फुला लें और फिर इसमें मिश्री मिलाकर शरबत बनाकर सुबह शाम इसे पिए। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, मुंह के छाले, अल्सर के कारण होने वाली सूजन, लालिमा और दर्द को कम करने के लिए इस उपाय को आजमाएं। गोंद कतीरे का बारीक पिसा हुआ पेस्ट लगाएं और तुरंत राहत के लिए अपने छालों पर लगाएं। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। इससे आपके छाले ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा यह ब्रेस्ट के आकार को बढ़ाने में भी आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। यदि कोई महिला अपने ब्रेस्ट के आकार से संतुष्ट नहीं है तो वह गोंद कतीरे का सेवन कर सकती है। गोंद कतीरे को रोज़ खाने से महिलाओं के स्तन के आकार को बढ़ाने में मदद मिलती है। इसका सेवन करने के लिए रात भर एक गिलास पानी में एक बड़ा चम्मच गोंद कतीरा भिगोएं। अगली सुबह इस फूली हुई गोंद कतीरे के साथ मिश्री मिलाकर सेवन करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि आपके हाथ और पैरों में जलन होती है तो गोंद कतीरे के दो चम्मच लेकर इसे एक गिलास पानी में सोने से पहले भिगो दें। जब यह फूल जाए तब इसमें चीनी में मिक्स करके और इसे खाएं। इसे शरबत के तौर पर दिन में दो बार भी पिया जा सकता है। यह गर्मी में लगने वाली लू से आपको बचाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कुछ ज़रूरी जानकारी मैं आपको बता देती हूँ। गोंद कतीरे का सेवन करने से पहले अपने शरीर को पूरी तरह हाइड्रेट रखें। इससे नसें और आंत ब्लॉक होने से बचेगी। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसको खाया भी जा सकता है और लगाया भी। इसके अलावा गर्भवती और स्तनपान करने वाली महिलाएं डॉक्टर की सलाह से ही इसका सेवन करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, सलाह दी जाती है कि आप किसी भी एलोपैथिक दवा का सेवन करने से कम से कम एक घंटे पहले इस जड़ी बूटी का सेवन करें। तो देखा फ्रेंड्स आपने, ये थे गोंद कतीरे के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।